वेल, दोस्तों मैं हूं राजवीर और ये है app edge और इस वीडियो में बात करने वाले दोस्तों गूगल के एक सर्विस के बारे में, गूगल के एक एप्लीकेशन के बारे में जो आपको कभी दिखता नहीं है ऐप ड्रॉवर में और वो बैकग्राउंड में बड़े अच्छे से वर्क करता है। वो एप्लीकेशन का काफ़ी महत्व है एंड्रॉयड स्मार्टफोन के लिए। अगर आपको थोड़ा सा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। तो चलते हैं सीधे मुद्दे पर। तो Google Play service बेसिकली एक एप्लीकेशन है जो Google Play स्टोर पर आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन आप उसे एप्लीकेशन को मैनुअली आप उसे डिलीट नहीं कर सकते और इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि ये एप्लीकेशन क्या काम करता है। तो इसका मुख्य काम है दोस्तों कि गूगल के सभी एप्लीकेशन, चाहे आपका यूट्यूब, गूगल क्रोम या फिर गूगल मैप, गूगल ड्राइव जैसे एप्लीकेशन को अच्छे से वर्क कराने में हेल्प करता है और उनको अपडेट करने में सहायता करता है। अगर वही बात करते हैं दूसरे काम की, तो जब कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं, गूगल अकाउंट जब उसमें लॉगिन करते हैं तो उस समय Google Play service काफ़ी हेल्प करता है बैकग्राउंड में और जो है आपका डाटा उस एप्लीकेशन में सिंक करने में मदद करता है और अदर ऐप्स को लोकेशन का एक्सेस दिलाने में हेल्प भी करता है। इसके साथ साथ गेमिंग को इंप्रूव करता है। अगर आप कोई ऑफलाइन सर्च करते हैं तो उसको वो बेटर से बेटर दिखाने में सहायता करता है। इसके अलावा जो आपका एप्लीकेशन Google Play स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो उनको वो परमिशन दिलाता है या फिर परमिशन को मैनेज करता है। कहने का टोटल मतलब ये है कि दोस्तों कि Google Play service एक ऐसा एप्लीकेशन है, एक ऐसा मीडिएटर है जिसके थ्रू गूगल के सभी एप्लीकेशन और अदर एप्लीकेशन जो आप Google Play स्टोर से डाउनलोड करते हैं उनको अच्छे से एक्सेस करने में, उनको अच्छे से चलाने में सहायता करता है और उनको अच्छे से अपडेट करने में भी सहायता करता है। और सबसे बड़ी बात बता दूं कि इसके लिए Google Play service एक लेटेस्ट वर्जन में जरूर होना चाहिए। अगर आपका Google Play service एक लेटेस्ट वर्जन में नहीं है या फिर आपके फ़ोन में Google Play service का ऐप नहीं है तो आपको कुछ इस प्रकार से एरर देखने को मिल जाता है और कुछ एप्लीकेशन क्रैश भी हो सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आप Google Play service के बारे में आप समझ गए होंगे और आपको थोड़ा सा भी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा। अगर आपको दिमाग में थोड़ा सा भी कहीं भी डाउट हो तो आप बेहिचक कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, साइनिंग आउट।